भगवान है या नहीं? एक सच्ची घटना. अक्सर लोग सोचते हैं भगवान होते हैं या नहीं? क्या भगवान होते हैं? क्या भगवान सच में हैं? इसी बात का जवाब जानने के लिए एक सत्य घटना का उदाहरण देखिए. ये सच्ची घटना जम्मु कश्मीर के इंडियन आर्मी के 15 सिख जवान अपने मेजर के नेत्रित्व में हिमालय के उंचाईयों में बनी आर्मी पोस्ट जा रहे थे। सर्दी का मौसम था और बीच बीच में बर्फ पढ़ने की वजह से कडाके की ठंड पढ़ रही थी। इससे इन दुरगम रास्तों पर सफर और भी मुश्किल हो गया था। सफर के बीच मेजर के मन में ख्याल आया। काश एक कप चाए मिल जाती तो बड़ी राहत मिलती। सूनसान में बनी छोटी सी शौप के पास रुका जो की चाए की दुकान लग रही थी। दुकान पर ताला पड़ा हुआ था। मेजर ने कहा, जवानों चाए तो किस्मत में नहीं, हाँ थोड़ा आराम कर लो यहां पर। सेना की इस टुकडी ने करीब तीन घंटे पहले सर, यह चाए की दुकान है, हम चाए बना सकते हैं, बस यह ताला तोड़ना होगा। आरमी मेजर सोच में पड़ गए, यह एक अनैतिक सलाह थी, लेकिन ठंड में ठके सेना के जवानों को एक कप चाए से बड़ी सहायता मिलेगी, यह सोच कर उन्होंने अनुमती दे दी, कि आरमी के जवान आगे बढ़ने को तयार थे, मेजर ने सोचा, उन्होंने दुकान तोड़ी और बिना दुकान के मालिक की आग्या के चाए बिसकुट लिया, लेकिन हम कोई चोर मंडली तो है नहीं, हम तो आरमी के अनुशासित जवान हैं, मेजर ने एक हजार रुपे परस से निकाले और दुकान के काउंटर पर एक डिब्बे से ऐसे दबा कर रखा कि चाय वाले को आसानी से मिल जाए, मेजर अब अपराद भावना से मुक्त हुए, उन्होंने दुकान के दरवाजे बंद कर आगे बढ़ने का आदेश दिया, तीन महीने का समय बीता, इंडियन आर्मी के इस टुकडी ने बड़ी जिम्मेदारी और सजकता से आर्मी पोस्ट पर ड्यूटी निभाई, सबसे अच्छी बात ये थी कि इस दौरान हुई कई जड़पों के बावजूद सभी सही सलामत थे, अब समय आ गया था कि अगली टीम उनकी जगह लेने के लिए चायवाला मौझूद था, चायवाला एक बूढ़ा व्यक्ति था, इतने सारे ग्राहकों को एक साथ देखकर वो बहुत खुश हुआ, सभी को उसने चायवाले से बात करने लगा, मतलब वो कहां रहता है, कबसे ऐसे सूनसान जगह पर दुकान चला रहा है, बूढ़ा अप और भगवान हर जगह है, तो उसने आपको इतनी गरीबी में क्यों रखा है, ऐसा मत बोलो साहब, भगवान कहां नहीं है, भगवान वाकई हर जगह है, मेरे पास सबूत है, चायवाले ने कहा, तीन महीने पहले की बात है, बड़ा बुरा, समय चल रहा था, मेरे एक लौते बेटे को आतंकवादियों ने कुछ जानकारी पता करने के लिए बुरी तरह से मारा था, ऐसी जानकारी जो उसे पता ही नहीं थी, मुझे दुकान बंद करके लड़के को अस्पताल में भरती करना पड़ा, दुकान कई दिन बंद रही और उधर दवाईयों, इलाज का खर और मदद के लिए प्रार्थना की और वाकई भगवान उस दिन मेरी मदद करने दुकान पर आए, हुआ यह कि अगले दिन सुबह जब मैं दुकान पर लोटा, तो क्या देखता हूं कि दुकान का ताला तूटा पड़ा है, मेरी तो सांस ही रुख गई, लगा कि सब खत्म ह जो थोड़ा बहुत था, वो भी चला गया, तभी मेरी नजर काउंटर पर डिब्बे से दबे एक हजार रुपियों पर गई साहब, आप अंदाजा नहीं लगा सकते, उस दिन मेरे लिए उन रुपियों की क्या कीमत थी, कौन कहता है भगवान नहीं है, भगवान सच में है साहब, बिल्कुल है, चाय वाले की आँखों में गहरे विश्वास की चमक थी, सभी जवानों की आँखें मेजर की आँखों से मिली, मेजर समझ गए और इशारों में ही सब को आदेश दिया कि कोई कुछ नहीं बोलेगा, मेजर साहब उठे, चाय का पैसा दिया और बूढ से हाथ मिला कर बोले, सही कहते हो बाबा, वाकई भगवान सच में होते हैं, और हाँ, चाय के लिए शुक्रिया, आपकी चाय बहुत अच्छी थी, सभी जवानों की आँखें मेजर की आँखों से मिली, जो की थोड़ा नम हो चली थी, पहली बार उन्होंने ऐसा नोटिस कि सेना के जवानों के लिए उस रात वो दुकान भगवान, कभी कभी हमारे मन में ख्याल आता है भगवान होते हैं, कि नहीं, हम सोचते हैं, भगवान हमें चमतकार दिखा कर अपने होने का सबूत दे, भगवान की सत्ता ऐसे कारे नहीं करती, नहीं आपके लिए उन्हें झाल झाल